हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the learning capital में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिसंबर माह के प्रतियोगिता दर्पण के सार संग्रह के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जॉन मार्शल ने हड़प्पा सभ्यता का कालक्रम बताया है। दोस्तों इसका उत्तर है बत्तीस सौ पचास ईस्वी पूर्व से बत्तीस सत्ताईस सौ पचास ईस्वी पूर्व। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है, ऋग्वेद में किस मंडल में कृषि संबंधी प्रक्रिया का वर्णन है? तो ऋग्वेद के चतुर्थ मंडल में कृषि संबंधी प्रक्रिया प्रक्रिया का वर्णन है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, अशोक अशोक के जिस अभिलेख में धम्म महामात्रों की नियुक्ति एवं कार्य निर्देश है वह है। तो दोस्तों पांचवें शिलालेख में, पांचवें इसका उत्तर है पांचवा शिलालेख। पांचवें शिलालेख में अशोक धम्म महामात्रों की नियुक्ति और कार्य निर्देश का वर्णन किया गया है। चौथा क्वेश्चन है, संगमकालीन कृति तोलकाप्पियम के रचयिता हैं। तो तोलकाप्पियम के रचयिता हैं तोलकाप्पियर, तोलकाप्पियर। पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्राचीन भारत में ऐसा विवाह जिसमें जो पुरोहित यज्ञ का अनुष्ठान विधि पूर्वक करा लेता था उसी के साथ कन्या का विवाह कर दिया जा, जाए तो वो क्या कहलाता था? तो ऐसा विवाह दोस्तों दैव विवाह कहलाता था। छठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कांची का कैलाश मंदिर किस स्थापत्य शैली का प्रतिनिधित्व करती है? तो द्रविड़ शैली, द्रविड़ शैली का प्रतिनिधित्व करती कांची का कैलाश मंदिर। छठवें क्वेश्चन की ओर बढ़, सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अतारकिन के दरवाजे का निर्माण किसने कराया था? दोस्तों अतारकिन के दरवाजे का निर्माण इल्तुतमिश ने कराया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत में चिश्तिया परंपरा की नींव किसने डाली थी? तो दोस्तों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्तिया परंपरा की नींव डाली थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, अकबर द्वारा चलाया गया सोने का सिक्का जिसका मूल्य नौ रुपये था क्या कहलाता था? तो दोस्तों अकबर द्वारा जो नौ रुपये का सिक्का चलाया गया था वो मुहर कहलाता था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अकबर ने जैन आचार्य हरिविजय सूरी को उपाधि दी थी। कौन सी उपाधि दी थी? तो जगत गुरु की उपाधि दी थी। अकबर ने आचार्य हरिविजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि दी थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से। अगर हमने पाकिस्तान की मांग को स्वीकार नहीं किया तो इस देश में अनेक पाकिस्तान बन जाएंगे, हर दफ्तर में पाकिस्तान की एक इकाई होगी, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन है सरदार वल्लभ भाई पटेल का। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को गठित मंत्रिमंडल में रेल मंत्रालय का प्रभार किसे दिया गया था? तो रेल मंत्रालय का प्रभार दिया गया था अरुणा आसफ अली को। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो दोस्तों इसका उत्तर है आचार्य कृपलानी। आचार्य कृपलानी राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। किस समय के? भारत के स्वतंत्रता स्वतंत्रता संग्राम के समय। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, सर अलेक्जेंडर मुड्डीमैन के अधीन 1924 में रिफॉर्म इंक्वायरी समिति का गठन हुआ था, जिसका उद्देश्य था। तो दोस्तों द्वैध जो जो द्वैध शासन प्रणाली की छानबीन करना, द्वैध शासन प्रणाली थी उसकी छानबीन करना था इसका उद्देश्य। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के नाम के आगे राष्ट्रीय शब्द जोड़ा गया। तो दोस्तों अठारह दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे की कांग्रेस के अधिवेशन में राष्ट्रीय शब्द कांग्रेस था पहले, फिर राष्ट्रीय शब्द जोड़ा गया इसके आगे, तो राष्ट्रीय कांग्रेस हो गया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हिंद एसोसिएशन ऑफ अमेरिका की स्थापना की थी, तो किसने की थी? दोस्तों सोहन सिंह सोहन सिंह भाकना के भाकना ने की थी और कब की थी? नवंबर 1913 में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, नागपुर नागपुर झंडा सत्याग्रह हुआ था। तो नागपुर झंडा सत्याग्रह हुआ था 1923 में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया। महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया, तो किस लिए प्रारंभ किया था? सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा के लिए, सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था चौधरी रहमत अली ने। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लगातार छः वर्षों तक अध्यक्ष रहे, तो कौन थे वो व्यक्ति? वो व्यक्ति थे अबुल कलाम आज़ाद, जो भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, अबुल कलाम कलाम आज़ाद। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला अगले अगले क्वेश्चन है, भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान से। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान है? तो दोस्तों अनुच्छेद 19 में, अनुच्छेद 19 में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? तो दोस्तों तीन प्रकार के न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध दिया गया है? तो इसका उत्तर दोस्तों मूल अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संघवाद विविधता में एकता को प्रोन्नत करने हेतु आवश्यक माना गया है। तो दोस्तों क्या माना गया? अंतर अंतर्राज्यीय परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग, क्षेत्रीय परिषद, एकल न्यायिक व्यवस्था एवं अखिल भारतीय सेवाएं। ये विविधता में एकता को प्रोन्नत करने के लिए इनको आवश्यक माना गया है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन आयोग ने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य तथा कितने संघ राज्य बनाए थे? तो दोस्तों जब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पहली बार राज्य पुनर्गठन हुआ, राज्य पुनर्गठन हुआ था तो चौदह राज्य बनाए गए थे और छः केंद्र शासित राज्य बनाए गए थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है, तो किस संविधान राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में है? किसकी? कल्याणकारी राज्य की संकल्पना किस अनुच्छेद, यहाँ अनुच्छेद है, भारत के किस अनुच्छेद के, तो दोस्तों भारत के जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें राज्य की संकल्पना का प्रावधान किया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह कौन से अनुच्छेद में हो? तो वह अनुच्छेद तीन सौ बावन के खंड तीन में हुआ है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का पहला आम चुनाव हुआ था पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ बावन में बावन तक चला था लोकसभा का पहला आम चुनाव। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो दोस्तों दो बार, कम से कम दो बार, दो बार एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक जरूरी है। और ये कौन से अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद पचासी ए में, पचासी ए में वर्णन है इसका। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संसद की स्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा में किस अनुपात अनुपात में लिया जाता है? तो दोस्तों क्रमशः दो, दो और एक के अनुपात, दो अनुपात एक में, दो और एक के अनुपात में लिया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भारत, अगले क्वेश्चन जो है वो भारत एवं विश्व के भूगोल से है। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों के समूहों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों उनको क्या क्या कहा जाता है? क्षुद्र ग्रह। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस ग्रह के सर्वाधिक उप-, सर्वाधिक उपग्रह हैं? दोस्तों शनि जो उपग्रह है, ये शनि जो ग्रह है हमारा, उसके सर्वाधिक उपग्रह हैं, बयासी उपग्रह। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक ग्रह के दिन और एक ग्रह के दिन का मान और उसके अक्ष का झुकाव लग, लगभग पृथ्वी के दिन मान और झुकाव के समतुल्य है, वह ग्रह है। तो ऐसा ग्रह कौन सा? मंगल। मंगल का जो दिन का मान है और अक्ष का झुकाव है वो पृथ्वी के समान है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अपवाह क्षेत्र की दृष्टि, दृष्टि से विश्व की सबसे लंबी नदी है। तो दोस्तों अपवाह क्षेत्र में सबसे लंबी नदी कौन सी है विश्व की? अमेजन।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है, तो मेडागास्कर हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। टिहरी पनबिजली परियोजना जिस नदी पर अवस्थित है वह वह है, तो कौन सी नदी है? भागीरथी नदी पर। भागीरथी नदी पर टिहरी पनबिजली योजना परियोजना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कालपोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है, तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में कालपोंग जल विद्युत परियोजना है। इसकी कैपिटल क्या है? तो इसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड एक संयुक्त उपक्रम है भारतीय ऊर्जा इसका उत्तर है भारतीय ऊर्जा निगम और एनटीपीसी का, अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? तो दोस्तों कत्था बनाने के लिए जो लकड़ी का प्रयोग होता है वो कौन सी लकड़ी? खैर की लकड़ी। खैर जो लाल कलर की लकड़ी होती है उसका प्रयोग होता है कत्था बनाने के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के संथाल परगना में लगने वाला दुमका का हिजला मेला किस नदी के तट पर आयोजित किया जाता है? तो मयूराक्षी नदी के तट पर किया जाता है, लगता है ये मेला। कौन सा? दुमका का हिजला मेला। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और ये लगता कहाँ है? तो ये लगता है झारखंड के संथाल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन है पर्यावरण एवं जैव विविधता, जैव विविधता से बिलगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है। तो बिलगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? कौन से राज्य में? कर्नाटक राज्य में। कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय निकायों में से ए, में से किसने बाघों को बचाने और बाघ के आवासों को संरक्षित करने के लिए ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव शुरू करने की सक्रिय रुचि ली है? तो, तो दोस्तों किसने लिया है? वर्ल्ड वर्ल्ड अरे वर्ल्ड बैंक ने ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव की शुरुआत की है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत का पहला समुद्री जैव विविधता के लिए राष्ट्रीय केंद्र है, कहाँ है? जामनगर में। एनसीएमबी कहाँ है? जामनगर में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। महेश रंगराजन समिति ने किस उद्देश्य के लिए वन्य जीव अधिनियम में सुधार की सिफारिश की है? राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण स्थापित करने के लिए महेश रंगराजन समिति ने महेश रंगराजन समिति ने इस उद्देश्य का इस उद्देश्य को अपनाया है। किसके लिए? वन्य जीव अधिनियम में सुधार के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कामेंग एलिफेंट रिजर्व और देवमाली एलिफेंट रिजर्व स्थित है, तो किस राज्य में स्थित दोस्तों? अरुणाचल राज्य में स्थित है कामेंग एलिफेंट रिजर्व और देवमाली एलिफेंट रिजर्व। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, कूनो पालपुर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है, तो कूनो पालपुर वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है मध्य प्रदेश राज्य में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अगले, अगला क्वेश्चन है, वाशिंगटन सम्मेलन संबंधित है। तो वाशिंगटन सम्मेलन किससे संबंधित? खतरे में स्थित प्रजातियों से संबंधित है। कौन सम्मेलन? वाशिंगटन सम्मेलन। भारत में स्वच्छ ऊर्जा उपकर, उपकर लगाया जाता है, किसमें लगाया जाता है? गृह निर्मित कोयला और कोयले के आयात पर स्वच्छ ऊर्जा उपकर लगाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस किस संधि के अगला क्वेश्चन है, किस सदी के कार्यों को पूरा करने के लिए भारत सरकार नेशनल कम्युनिकेशन का प्रकाशन करती है? दोस्तों इसका उत्तर है United Nations Framework Convention on Climate Change. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्लोबल वार्मिंग की संभाव्यता मापने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो कौन सी गैस है? Carbon dioxide gas. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन है जलवायु परिवर्तन एवं आपदा से राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किया गया था, तो कब किया गया दोस्तों? 2005 में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उच्च दबाव वाली हवाएं जो केंद्र से बाहर की ओर चलती हैं कहलाती हैं। तो केंद्र से बाहर की ओर जो हवाएं चलती हैं उनको क्या बोलते हैं? प्रति चक्रवात। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, प्रति चक्रवात में वायु की दिशा होती है। तो वायु की दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के अनुकूल तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के विपरीत होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। C D M clean development mechanism है, तो क्या है ये? ग्लोबल वार्मिंग में कमी के लिए हरित हरित गृह गैस उत्सर्जन में नियंत्रित करने की प्रणाली क्या है? C D M clean development mechanism. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्योटो उपसंधि क्योटो उपसंधि जो वैश्विक तापमान से संबंधित है लागू हुई थी, तो कब लागू हुई थी? को सोलह फरवरी 2005, सोलह फरवरी 2005 से लागू हुई थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र framework U N F C C F C C C के अंतर्गत शीर्ष निकाय कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के 25वें सत्र का आयोजन दिसंबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में हुआ। तो कहाँ हुआ ये? मैड्रिड, मैड्रिड स्पेन, स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड, वहाँ हुआ था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस महीने उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का प्राबल्य होता है? तो अक्टूबर नवंबर में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न विश्व प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन आयोजित हुआ था, तो प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? उन्नीस सौ उन्यासी में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस स्थित है। तो कहाँ स्थित है ये पर्वत? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है? तो दोस्तों जब भूकंप आता है तो भूकंपी तरंगे उठते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के विदेशी विनिमय कोष में सम्मिलित किया जाता है। तो विदेशी विनिमय कोष में क्या सम्मिलित होता है? विदेशी मुद्रा, स्वर्ण तथा एसडीआर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यदि घाटे के बजट को करेंसी नोट छापकर पूरा किया जाए तो इसका परिणाम क्या होगा? तो दोस्तों यदि बजट में क्या घाटा हो जाता है और क्या किया जाता है, नोट छापकर उस घाटे को पूरा किया जाता है तो क्या हो जाता है, इससे मुद्रा स्फीति हो जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किन्हीं दो पक्षों के बीच लिखित आर्थिक समझौते के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो बंध पत्र, बॉन्ड पेपर, बॉन्ड पेपर का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, गुरुपद स्वामी संबंधित समिति संबंधित थी बाल श्रम से। गुरुपद स्वामी समिति किससे संबंधित थी? बाल श्रम से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के एक महत्वपूर्ण विभाग का नाम दीपम DIPM यह विभाग है। तो कैसा विभाग है? विभाग है पूंजी अनिवेश। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक भूख सूचकांक किस निकाय द्वारा बनाया एवं जारी किया गया है? दोस्तों इसका उत्तर है अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान द्वारा। कौन सा निकाय, किस निकाय द्वारा बनाया गया है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक धरोहर गोद लो परियोजना संबंधित थी। तो गोद लो परियोजना किससे संबंधित थी? कारपोरेट क्षेत्र की कंपनियों को देश की एक धरोहर को गोद लेकर उसका विकास करना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, कृषि कृषिगत उत्पादों को प्रोत्साहन देने के लिए भारत सरकार द्वारा कितनी कृषि उपजों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है? चौबीस। इसका आंसर है दोस्तों चौबीस। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में कर्मचारी राज्य बीमा योजना प्रारंभ की गई थी। कब प्रारंभ की गई थी? उन्नीस सौ बावन में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बीमा क्षेत्र की किसी कंपनी में भागीदारी के लिए बैंक की कम से कम कितनी नेटवर्थ होनी चाहिए? तो बैंक की कम से कम कितनी नेटवर्थ होनी चाहिए? सौ करोड़। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला अगले क्वेश्चन जो है दोस्तों सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी से है। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों समुद्र के अंदर में कोई वस्तु डूबी है तो उसकी स्थिति जानने के लिए सोनार प्रणाली का उपयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का कारण है। तो चंद्रमा पर कम गुरुत्व गुरुत्व बल का होना चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का प्रमुख कारण है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक तरह से एक तरासे हुए हीरे की जगमगाहट के पीछे कारण है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण एक हीरा चमकता है, तरासा हुआ हीरा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सबसे अधिक क्रियाशील धातु है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सीजियम। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा गैस, कौन सा गैस मिश्रण वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो एसीटिलीन गैस का मिश्रण वेल्डिंग में प्रयुक्त होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। रेशम का कीड़ा सिल्क वॉर्म अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु फाइबर ऑफ कॉमर्स पैदा करता है? तो कोशित, कोशित जीवन चक्र में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शल्य क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी है, तो आर्थोप्लास्टी क्या है? जोड़ का प्रतिस्थापन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम है, तो प्रोटीनों के पाचन, प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? Trypsin enzyme. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है, तो ये यकृत में रहता है भंडारित, लीवर में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस विटामिन को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं? तो विटामिन डी को अर्गोकैल्सीफेरॉल कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन जो हैं खेलकूद से संबंधित हैं। पहला क्वेश्चन है, सैंडी स्टॉर्म किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो संदीप पाटिल, संदीप पाटिल की क्रिकेटर है ये, इनकी आत्मकथा है सैंडी स्टॉर्म। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक, पदक जीता था के डी जाधव ने, पहला ओलंपिक पदक जीता था स्वतंत्र भारत के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, the world beneath his feet जीवनी है, किसकी जीवनी है? पुलेला गोपीचंद की। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित शब्दावली है? तो क्रिकेट से संबंधित है एग्रीकल्चर शॉट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहले राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था। तो सर्वप्रथम भारत में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था दिल्ली में नवंबर उन्नीस सौ पचासी में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच की सामान्य समयावधि कितनी होती है? सामान्य समयावधि नब्बे मिनट की होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, S S Arjun Raja trophy किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों बास्केटबॉल खेल से संबंधित है ये ट्रॉफी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पैडल रिगाटा एवं बकेट किस खेल की, किस खेल की शब्दावली में प्रयुक्त होते हैं? तो पैडल रिगाटा एवं बकेट ये नौकायान में, बोटिंग में प्रयुक्त होने वाले शब्द हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, शतरंज खेल का प्रारंभ करने का तरीका कहलाता है। तो शतरंज खेल जब प्रारंभ किया जाता है तो ये तरीका क्या कहलाता है? गैबिट।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हॉफ नेल्सन किस खेल से संबंधित है? कुश्ती से संबंधित है हॉफ नेल्सन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप हमारे टेलीग्राम चैनल, यूट्यूब चैनल और इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हैं। Thank you.